Audio Jungle.
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल EXTREME DRIVE में। और आज हम रिव्यू करने वाले हैं toyota glanza का। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं toyota glanza का we model है जो कि मैनुअल है। दोस्तों इसमें दो मॉडल आते हैं टोटल, we और जी, दोनों में ऑटोमेटिक ऑप्शन आता है। दोस्तों ये we model का मैनुअल ऑप्शन है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप इसका हेडलैम्प्स देख सकते हैं। इसके अंदर आपको एल ई डी हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, automatic headlamps, follow me home headlamps और डी आर एल्स भी मिल जाते हैं। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको फॉग लैम्प्स भी मिल जाते हैं। साइड से गाड़ी दोस्तों कुछ इस टाइप से दिखती है, आप देख सकते हैं। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं डायमंड कट अलॉय व्हील्स इसके अंदर आपको मिल जाते हैं, जिनका साइज़ है one ninety five fifty five R sixteen. नीचे आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको डायमंड की सॉरी दोस्तों क्रोम की बिडिंग मिल जाती है। दोस्तों गाड़ी एसेसराइज्ड है, आपको एसेसराइज नहीं मिलेगी, आपको बाहर से करवानी पड़ेगी। यहाँ पे इसका ओ आर वी एम्स देख सकते हैं, इसी के अंदर आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको सनवाइज़र मिल जाते हैं, क्रोम के हैंडल मिल जाते हैं। और दोस्तों गाड़ी को एक बार पीछे से देख लेते हैं। बाकी इसके अंदर आपको इस गाड़ी की length three nine nine five M M की length, one seven four five M M की width, one five one zero M M की हाइट और व्हील बेस की बात की जाए तो two five two zero M M का व्हील बेस पीछे आप देख सकते हैं। दोस्तों गाड़ी काफ़ी हद तक same to same feature wise, दिखने wise same to same Baleno जैसी ही है, जो कि आपको पता ही होगा टोयोटा ने बलेनो को ख़रीद लिया है मारुति से। बाकी वो ऊपर की तरफ देख सकते हैं ब्रेक लाइट दी गई है, एंटीना दिया गया है। नीचे की तरफ इसके अंदर आपको वाइपर दिया गया है बैक साइड के लिए। और दोस्तों इसमें आपको रिवर्स कैमरा विद गाइडलाइंस भी मिल जाता है पीछे की तरफ। अभी इसका आपको बूट खोल के दिखा देते हैं। दोस्तों इसका जो बूट स्पेस है थ्री थ्री नाइन लीटर्स का इसके अंदर आपको बूट स्पेस मिल जाता है। काफ़ी अच्छा काफ़ी अच्छी स्पेसफुल बूट है, इसके अंदर आप काफ़ी सामान रख सकते हैं। नीचे की तरफ आपको टूल किट मिल जाती है और लेफ्ट साइड इसके अंदर आपको बूट लैम्प मिल जाता है जो कि हेलोजन है। नीचे आप जो मैट देख सकते हैं दोस्तों ये भी एसेसराइज्ड ही है, ये भी आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा। और इसके अंदर आपको स्पेयर व्हील दिखाते हैं। नीचे की तरफ इसके अंदर आपको स्पेयर व्हील मिल जाएगा जो कि स्टील व्हील होगा। बाकी फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात की जाए तो थर्टी सेवन लीटर्स की दोस्तों इसके अंदर आपको फ्यूल कैपेसिटी मिल जाती है, जिसकी average twenty one point zero one K M P L as per as A R I. बाकी दोस्तों इसकी कर्ब वेट की बात की जाए तो एट नाइन्टी के जीज़ के कर्ब वेट है और टर्निंग रेडियस दोस्तों फोर पॉइंट नाइन मीटर्स की। जो इसके अंदर आपको लाइट्स मिलती हैं जो बैक पे टेल लैंप्स, वो दोस्तों एल ई डी मिलते हैं। और बाकी इसकी वारंटी की बात की जाए तो दोस्तों इसके अंदर आपको तीन साल की वारंटी मिल जाती है एक लाख किलोमीटर्स पर। दोस्तों ब्रेक्स की बात की जाए तो इसके अंदर आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स मिल जाती हैं और रियर में ड्रम ब्रेक्स मिल जाती हैं। तो चलिए आपको इसके हम आपको रियर डोर प्रोफाइल दिखा देते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका रियर डोर प्रोफाइल। यहाँ पे इसके अंदर आपको अनलॉक लॉक का की का ऑप्शन मिल जाता है जो क्रोम की फिनिश के साथ है। पीछे के आपको फैब्रिक का मिल जाती है फिनिश। नीचे के आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल, नीचे वन लीटर बॉटल रखने की जगह मिल जाती है। टोटल दोस्तों इसके अंदर छः स्पीकर्स मिल जाते हैं गाड़ी के अंदर। तो चलिए आपको इसकी सीट्स दिखा देता हूँ।
यहाँ पे आप इसकी सीट्स देख सकते हैं दोस्तों, इसके अंदर आपको लेदर की सीट्स मिल जाती हैं। दोस्तों एसेसराइज्ड है इसके अंदर, इसलिए इसके अंदर आप लेदर की सीट्स देखने को मिल रही हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका मिनिमम लेग रूम, यहाँ पे आपको इसके अंदर आपको ट्वेल्व we का पावर आउटलेट देखने को मिल जाता है। और दोस्तों मैं आपको सीट्स का बता रहा था, ये आप सीट्स का पैटर्न देख सकते हैं दोस्तों, लेदर सीट्स हैं, एसेसराइज्ड हैं। बाकी वैसे इसके अंदर आपको फैब्रिक की अपहोल्स्ट्री की सीट्स मिल जाएंगी। यहाँ पे आप इसका हेडरेस्ट देख सकते हैं जो कि एडजस्टेबल है। और दोस्तों ऊपर आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको हैंडल मिल जाता है पकड़ने के लिए। दोस्तों बाकी कंफर्टेबिलिटी की बात की जाए तो गाड़ी काफ़ी कंफर्टेबल है, पुरानी बलेनो जैसी ही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको हेलोजन लाइट्स मिल जाती है, रीडिंग लैंप। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको मैक्सिमम लेग रूम दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैक्सिमम लेग रूम है, काफ़ी अच्छा लेग रूम है दोस्तों। जो मिनिमम लेग रूम है वो भी काफ़ी अच्छा है, उसमें भी ऐसा नहीं है कि आप टाइट होंगे। यहाँ सामने की तरफ आप देख सकते हैं मैगजीन पॉकेट्स मिल जाती हैं इसके अंदर आपको। दोस्तों ये भी लेदर सीट्स है, इसलिए इसके अंदर आपको देखने को मिलती हैं। बाकी आप पीछे से आगे का एक बार फ्रंट का डैशबोर्ड देख सकते हैं। यहाँ पे आप कीलेस एंट्री देख सकते हैं दोस्तों आगे के डोर्स में। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो ड्राइवर डोर प्रोफाइल है तो इसके अंदर आपको ज़्यादा फर्क नहीं देखने को मिल जाता। ओ आर वी एम्स के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं और चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। बाकी क्रोम की फिनिश है, वही सेम हैंडल है और नीचे वन लीटर बॉटल रखने की जगह है। दोस्तों एक बार इसकी आपको एडजस्टेबिलिटी दिखा देते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों इसके अंदर आपको लेग स्पेस इंक्रीज डिक्रीज़ करने का ऑप्शन मिल जाता है, हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है, बाकी लंबर सपोर्ट एडजस्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। और चलिए दोस्तों अब गाड़ी के एक बार अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं इसके फीचर्स। तो दोस्तों अब हम गाड़ी के अंदर आ चुके हैं। अब आप देख सकते हैं इसका स्टीयरिंग व्हील है, साइड में आपको अनलॉक पुश बटन मिल जाता है जिससे आप गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका एम I D display काफ़ी अच्छा, काफ़ी सुंदर दिखता है। एम I D display इसका ब्राइट कलर्स हैं इसके अंदर, आप देख सकते हैं। इसके अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसको यूज़ करने के लिए आपको कार को ऑन करना पड़ेगा, पूरा इंजन ऑन करना पड़ेगा, तब इसको आप यूज़ कर सकते हैं इसके एम I D display को। बाकी आपको नॉर्मल इन्फॉर्मेशन देता रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम इसके अंदर आपको दो सौ बीस की, दो सौ बीस की आपको इसके अंदर टॉप स्पीड दी गई है और आठ हज़ार आर पी एम की इसके अंदर आपको दी गई है टोटल आर पी एम। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका स्टीयरिंग व्हील। तो इसके अंदर आपको वॉल्यूम के, मीडिया प्लेयर के कंट्रोल मिल जाते हैं जिसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। Volume up and down, mute का, मोड का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे देख सकते हैं इसके अंदर आपको कॉल वगैरह काटने का ऑप्शन मिल जाता है। सामने आप टोयोटा की बैज देख सकते हैं। दोस्तों सेफ्टी की बात की जाए तो इसके अंदर आपको दो एयर बैग्स मिल जाते हैं, ब्रेक असिस्ट मिल जाता है, ई बी डी मिल जाता है, ए बी एस मिल जाता है। यहाँ पे आप सामने की तरफ देख सकते हैं इसके अंदर आपको सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है। इसमें आपको A M, F M, aux, Bluetooth सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। Android Auto, Apple CarPlay, voice command सारा कुछ इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों गाड़ी Glanza और Baleno में काफ़ी ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है ख़ास देखने को, सेम ही है दोनों, काफ़ी हद तक पूरी की पूरी सेम है, कोई ज़्यादा बड़ा देखने को फीचर आपको नहीं मिलता है इसके अंदर। ब्रेक असिस्ट इसमें है जो कि आपको Baleno में देखने को नहीं मिलती है। तो चलिए आपको बाकी इसके और फीचर्स बता देते हैं। इसके अंदर आपको बाकी जो आप इसका यू आई देख रहे हैं वो सेम टू सेम Baleno जैसे ही है, कोई ज़्यादा इसमें टच का लैग वगैरह नहीं देखने को आपको मिल जाता। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको हैजर्ड लाइट्स का स्विच मिल जाता है। नीचे आप ए सी देख सकते हैं, इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक ए सी मिल जाता है विद एल सी डी डिस्प्ले, जिसमें आप देख सकते हैं आप कंट्रोल वगैरह कर सकते हैं। सेम दोस्तों Baleno की तरह ही है, कोई फ़र्क नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए लो हाई, ब्लोअर की स्पीड अप डाउन करने के लिए कोई ज़्यादा दोस्तों इसमें गाड़ी में फ़र्क है ही नहीं अगर आप इसको कंपेयर करें Baleno से। बाकी चलिए अब इसके आपको दिखाते हैं गियर बॉक्स। इसके अंदर टोटल आपको five speed manual gear box इसके अंदर आपको मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। बाकी इसके अंदर दोस्तों अगर हम इसके अंदर आपको रिवर्स कैमरा दिखा देते हैं, इसका रिवर्स गियर अगर आप डालेंगे तो आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको रिवर्स कैमरा देखने को मिल जाता है विद गाइडलाइंस, जैसे कि आप देख सकते हैं। बाकी इसके अंदर आपको रिवर्स में पार्किंग सेंसर्स भी देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको फ़ोन रखने की काफ़ी अच्छी स्पेस मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको दो डमी बटन्स दिए गए हैं। यहाँ पे आप इसकी स्पेस देख सकते हैं, आर्मरेस्ट के अंदर काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है, हैंड ब्रेक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेल्व we का पावर आउटलेट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सामान रखने की जगह मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको सिगरेट लाइटर मिल जाता है। बाकी दोस्तों प्रैक्टिकलिटी की बात की जाए तो काफ़ी स्पेस वाइज गाड़ी काफ़ी अच्छी है। इसके बूट स्पेस से लेकर लेग रूम में सबसे अच्छी काफ़ी अच्छी स्पेस दी गई है। ऊपर आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको रीडिंग लैंप्स मिल जाते हैं दो अलग अलग। यहाँ पे आप देख सकते हैं वैनिटी मिरर में जो इसका मिरर है उसके साथ आपको लाइट्स मिलती हैं दोनों साइड, ड्राइवर साइड और को ड्राइवर साइड दोनों साइड इसके अंदर आपको लाइट्स मिल जाती हैं। और दोस्तों बात की जाए इसके प्राइस की तो दोस्तों ये Glanza का we model है मैनुअल, जिसका प्राइस है eight point four four lakhs on road Chandigarh. और इसका जो बेस मॉडल है दोस्तों वो है eight eight point zero four lakhs on road Chandigarh. बाकी दोस्तों बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो दोस्तों ये हार्ड टेक प्लेटफॉर्म पे बनाई गई है जिस पे Baleno बेस्ड है। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटो डिमिंग इसके अंदर आपको मिरर मिल जाता है, जैसे कि अगर आप पीछे से कोई लाइट वगैरह या फिर इस पर आप लाइट मारेंगे तो डिम हो जाता है अपने आप। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका स्टीयरिंग व्हील की एडजस्टेबिलिटी दोस्तों टेलीस्कोपिक के साथ साथ हाइट एडजस्टेबल भी इसके अंदर आपको इसका स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है। और बाकी दोस्तों चार ए सी वेंट्स इसके अंदर आपको मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं एक दो तीन और ये शायद में चौथा। बाकी इसके आपको ओ आर वी एम्स के कंट्रोल दिखा देता हूँ। यहाँ से आप एक ही बटन से रिट्रैक्ट कर सकते हैं और उसी बटन से इसको आप अनरिट्रैक्ट कर सकते हैं। बाकी ओ आर वी एम्स के जो कंट्रोल्स हैं वो भी आप देख सकते हैं, इसको यहाँ से आप हैंडल कर सकते हैं काफ़ी ईजीली, जैसा कि आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको टोयोटा की Glanza और मारुति सुजुकी की Baleno में अगर आपको कोई ऑप्शन मिले कौन सी आप बाय करेंगे आप ज़रूर बताइए, आपको यहाँ पे पोल में देखने को आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों बाहर चलते हैं और इसके आपको थोड़े बहुत फीचर्स बताते हैं इंजन के बारे में। नीचे से आप इसका बोनट खोल सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं।
चलिए दोस्तों चलते हैं। दोस्तों अब हम गाड़ी के बाहर आ चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आप इसका देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक है। फोर सिलेंडर we V T, इसके अंदर आपको ट्वेल्व हंड्रेड सी सी का इंजन मिल जाता है, जो कि दोस्तों eighty two B H P की पावर प्रोड्यूस करता है और one one three newton metre का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। दोस्तों फ्रंट व्हील ड्राइव है कार। ऊपर आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको नॉइज़ रिडक्शन पैनल भी मिल जाता है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको टोटल पांच कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, insta blue, gaming grey, enticing silver, sporting red और कैफ़े वाइट, जिसमें आप गाड़ी को परचेज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों ये जो है वो स्पोर्टिंग रेड है। अभी हम इसकी आपको कीज़ दिखा देते हैं। इसके अंदर आपको पुश बटन स्टार्ट मिल जाता है, कीलेस एंट्री मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी टोयोटा की कीज़, टोयोटा का बैज मिल जाता है, लॉक एंड लॉक का कंट्रोल मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इधर से अनलॉक कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। Thank.